नमस्कार, चमकते सितारे में आपका स्वागत है, मैं विश्वेंदू जैपुरिया हजारी बाग को अविवाजित बिहार का सिमला कहा जाता रहा है बहुत सुंदर जगा है ये, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर हम जब यहाँ गूमने जाते हैं तो बहुत सारी चीज़ों को इनोर कर देते हैं, लेकिन हमारे साथ जो आज एक सक्सियत है, मितुञे सर्मा वो अपने आस पास की चीज़ों पर नासिब नजर रखते हैं, बल्कि उस पर शोद भी करते हैं और यही वज़या है कि लिमका बुक अफ रेकॉर्ड में इन्हें जगा मिला है, इन्होंने हजारी बाग के कंधरी पाहण के फुटिल्स पर टॉलेस्ट एंटिल की खोज किया है, जिसे चीटियों का मामी कह सकते हैं आईए जानते हैं, देomasट इनके बारे में सबसे पहले जानना चाहेंगे आपने कंधरी पाहण में बहुत तरह की कहोज की है, कई तरह की तितलियों को खोजा आया अपने, बहुत तरह की की पतंगों को कुजा जा किए शुरूवाद कहाँ से हुई बिश्विंद्व जी शुरुवात कहां से भी ऐसा नहीं है, हमने नहीं खोजा है ऐसा है कि अब हमारे अंदर जो है कोजने की परवीरती खतम होगी यह पहले होता क्या था कि अंग्रेज लोग के समय में अबीटीस में एक गजट का उपरकासन होता था है जिला में तो गजट में होता क्या था कि वहां के जो भी जो डिस्टिक में इस्टेट या जो भी अपसर्त है उनका डिवटी होता था कि वो जीले की हर घटना को हर चीज को लिस्टेट करें तो listing का हमारे पास आजकल कर डेट में listing का capacity खतम हो गया है राधमी में और जिनको listing करने का जो जिमा दिया गया है वोग लोग वे काम करते नहीं है जिसे college के university के professor है जो भी परसासनिक अधिकारी है उनको चाहिए लिश्टिंग करना, तो हम देखें कि एक अभाव है, गैप हो गया है बिल्कुल, बहुत दिनों से गैप है, हम यह जान नहीं पाते हैं, कि हमारे आसपास असल में है क्या है, यह गैप जो है, यह बिल्कुल अलग बात है, लेकिन आपने तो शोद किया है, आप किया इसका एक होना चाहिए हमारे पास, डाटा, कौन चीज बचा हुआए, कौन चीज खतम हो गया, कौन चीज पहले मिलता था, कौन अब नहीं मिलता, तो इसका कोई आकडा यह, कोई डाटा नहीं कोई इकठा कर पाया, तो हम ने सोचा, और एक बात और है जाएए बच्चों को लेकर वहां कुछ नहीं दिखेगा तो आप निरास होके लोटते हैं कि दिन बर घुमें आज देखो नो कुछ नहीं मिला देखने के लिए तो बड़े जानवर धीरे-धीरे खतम होते जा रहे हैं तो हम सोचे कि जंगल के परतियम इतने उदास दिखिए जब कोई भी चीज को आप जानियेगा तभी उससे आप प्यार कर पाईयेगा तो हमने सोचा कि जंगल से आजकल नीरस क्यों होते जा रहे हैं हमारी नई पीड़ी हो या हम हो जंगल तो हमने सोचा इसको एक रोचकता परदान किया जाए कि नहीं जंगल में आज भी बहुत सुन्दर और बहुत खुबसूरत चीज है और हम जब भी जंगल में जाएं तो कुछ न कुछ वहां से सुन्दर चीज को देख के ही वापस लोटे हैं तो इसलिए हम सोचे कि छोटे-छोटे चीज को खुजना सुरू किये बहुत सारी तितलियां हैं बीटल हैं स्पाइडर हैं जो मिलते हैं हमारे आस-पास जिसको हम नजर अंदाज करते हैं तो हमारा परियास है कि आज के जूग में हर चीज अक नया डा मैंसन से हम देख रहे हैं हम एक न II के ङूग में आग हम ह्मार aan टांस्पोर्टिंग शिस्स्टम सुदर गई हर चीजScript यूगे समस्पास शिस्टम कर तोarkा तो हमारा सोचने का जेंगल के पर ती नजरिया भी एक नया डाइमेंशन दिया जाए इसको और यह की 20 सालों में सबसी बड़ी उपलब्दी रही एंठील को खोजना ने जिती की जो बांबी है जिसको लिमका बुक अपर डेकॉर्ट में जगा मिला समझदा चाहेंगे की वह आपने कैसे खोजा था इंठील को ही हमने ने खोजा हम कम से कम मतलब अपने आसपास के चीजों में 50 से ज्यादा उपर के चीज को हम खोजे हैं और हम खोजते हैं तो उनको पहले एक छोटा सा नाम देते हैं जैसे एक बूतिया पेर हम लोग नाम दिये हैं जो ढारू के आगे गाओं उन जाके सेलफी उलपी लेता है फिर हम लोग जंग जगा के आसपास के जगा को रोचक बनाने के लिए जैसे लारा नदी है बौधा डैम है जाते हैं अभी इचाक के पास कुटम सुकरी ये गाँ है आपको जानके आच्छा जोगा कि इंडिया का दूसरा सबसे बड़ा सेमल का पेर है वहाँ पे उसको हम लो तो हुआ कि नहीं इसका साइज और उसका है वह 52 फिट उसका घेरा है गुलाई ये नीचे जबकि इंडिया का सबसे लार्जेस उतरा खंड में है उसका 54 फिट है जो सेमल को छोड़के मतलब और पेर्ड में नहीं आ सकता है इतना बड़ा बरगत को छोड़के सबसे बड़ करना तो फिर और लोग को है जिनको अथिरीटी है सरकार में जो है उलुक करें उसको कुछ लइन आज तक उस पर कोई कारवाई नहीं हुआ दो साल से जादा हो गया हम लोगों ने डीडीसी को लिखा डीसी को लिखा इचाक मैसा है उस पेर को आप लोगे कीजे और आपको अश्चेर जोगा कि उसका पहला पेड़ है जैसे अभी राजस्तान में एक सबसे बड़ा नीम का पेड़ हो लोग हो जाया है इंडिया का उसको जाकर देखिए कितना अच्छा से उसका घेरा बंदी किया वहां बोर्ड लगाया टूरिश्ट लोगों आते हैं देखने उसक को लेकिन हमारे हैं ऐसा कुछ नहीं है तो हमें अफसोस होता है लेकिन हम उसे नहीं करते है हमें काम करना है हमको बतााना है आज नहीं तो कुछ को खोच के निकाले हम लोग जञ़न नदी को हम खोज के निकालें कि वहाई आईए तो इसको भी देखिए आप यहाँ पे आगे कनहरी पाहर पर आपने काफी शोद किया है और वहाँ पे तरह तरह की तितलियां आपको मिली है जो पिकाउक पेंसी है वहाट की सबसे खूबसूरत तितलिय उसको माना जाता है तो वज़य क्या है कि कनहरी में इस तरह से कई तरह के मौत मिलते हैं कई तरह की तितलियां मिलती है इसके पीछे की वजय क्या है? कि इतना समरीद क्यों है ये कनहरी? हमारे कनहरी के पीछे या कोई भी जंगल के पीछे हमको पीछे में जाना होगा, इतिहास में थोड़ा सा पहले क्या होता था कि बेटीस लोग कुछ परजातियों को लाके या छोड़े हैं हम दावे के साथ बोल सकते हैं कि उनका छोड़ा हुआ पहले के लोग सोखीन होते थे जैसे आप आज भी नेतर हाट जाएए या हजारी बाग के जंगलों में जाएएगा तो पाइन का ट्री मिल जाएगा आपको तो उलोग जंगल में ले जाके लगाते थे नेतरी को उलोग को सौक होता था जैसे विकेंड पे जाके बीज को अगर खाये तो उसको ले जाके कहीं गार दिये रोब दिये तो कुछ परजातियों को कुछ आश्टेलिया से लाके कुछ बिटेन से लाके उलोगों ने छोड़ा होगा उत समय जिसके अभी भी कुछ परजातियों को कुछ अंस मिलते हैं हमें और मिले अगर हम उसको फोटो लेकर हम अगर डाले नेट पे तो सब लोग बोला कि तो आश्टेलिया जिसे लूना मौत है लूना मौत इधर नहीं मिलता है ग्रीन कलर का वो आश्टेलियन पर जाती है जो यहां हमको मिला कैनरी में तो ऐसे खोजने से हम अगर देखते हैं तो बहुत सारा चीज को हम खोज के निकाल पाते हैं डून्ट के और हमें लगता है कि कैसे होंगे वो लोग जो इतना सौखीन थे कि कुछ पर जाती हों को लाक इधर से उदर ले जाको लोग टांस्पलांट करते थे छोड़ते थे पेंड में भी पेंड में भी आप ट्री के बारे में भी देखिएगा बहुत सारा ट्री है जैसे अंधर में मिलेगा आम है पाइन का पेंड तो किसी नको इनकोлом के लगाया होगा आज से पचास सल पहलें उसको तो हमें भी वो परोविर्टि हमें में वी सेकना चाहिए हमारे आने वाली पीड़ीमें यह चीज आनी चाहिए कि जब हम कोई भी चीज खाते हैं तो उसके बीज को रखें और विकेंड में कहीं भी जाएं अपने गारजियन को आप बोलिए कि पापा चलिए हम इतना बीज इकटा कियें कहीं लगा के आते हैं और इसमें ज्यादा आपको कुछ नहीं करना है सिर्फ एक दो घंटा टाइम देना है उसमें आपका कम से कम दस पेंड का बीज लगाई यह दो पेंड भी हो जाता है तो बहुत अच्छा आपके लिए सितागड़ा एक जगा है यहां पर मैं भी वहां जा रहा था तो मुझे सितागड़ा जाने के दौरां डांसिंग फोरिस्ट मिला जो कि आप भी खो जाता और साल की व्रिक्षों को देखता तो सायद मेरा ध्यान उस पर नहीं जाता लेकिन आपने खो जाता तो कैसे यह ध् आसपास के गाओं वाले लोग जैसे बहुत सारे इंटेरियर इलाका है बहुत सारे अंदर में गाओं है या सड़क हैं लोग सीप सरक से आते जाते हैं तो हम सोचे कि नहीं हर गाओं के आसपास कुछ ऐसा दो चार जगा खोज दिया जाए और लोग को उसका परचार किया ज इस मिलता है डांसिंग फोरेस्ट एक्च्वेली में आपको बहुत जगा मिल जाएगा ऐसा नहीं है कि रांची तरब जाएए या सकुआ का जो भी कटा हुआ जंगल रहता है लेकिन यहां पर चुर्चू के पास देखे कि यहां का डांसिंग फोरेस्ट हमको थोड़ा सा अ है तो आप एक चीज वहां नहीं देखे बलकि रास्ते में दो चार चीज और देखते हुए वहां पहुंचे तो उसमें होगा क्या कि एक जरनी पूरा आपका बनेगा बहुत खुबसूरत तो इसलिए हम लोग उसको डांसिंग फोरेस्ट हम बोता है कि आपको एक जंगल को या कोई भी चीज को एक नाम हम लोग दे देते हैं और नाम दे के उसका परचार सुरू करते हैं चाकि ऐसे नाम नहीं देंगे तब तो कैसे कहेंगे कि कौन सा चीज देखने जाईए तो जैसे उसका डांसिंग ट्री हो गया फिर उसके बाद घोष्ट ट्री हो गया भुति ग्राफी या कोई भी नया जेनरेशन उसको देखके और अच्छा ही समझेगा इसलिए हम लोग उसको खोजते हैं अपने बहुत सारी चीजों को खोजा है जारी वागों में और आसपास की इलाकों में लेकिन कभी सरकार का ध्यान नहीं जाता है उस वर जबकि हम वीदेशो में देखते हैं कि कुछ चुटा-चुटा चीज मिलता उसको उस तरीके से डेवलप कर दिया जाता है तो एक अटेक्शन का रूप ले ले लेता है टूरिस्टों के बीच में लेकिन जहरकंडा या कहीं इंडिया में इसका भाव है तो कितना तकलीफ देता है आपको तो दे देता था कि लोग कोई काम नहीं हम उनको खोज के बता रहे हैं इको टूरिजम डेवलप करने के लितना लो लेकिन हमको फिर बाद में दुख नहीं लगता अब दुख नहीं लगता सुरू में कुछ दिन लगा था इसलिए कि हमको लगता है विश्वेंदू जी की वीजन क आवाव है हमारे पास विजन का अब आव है और बाकी हमको लगता है कि इतना पड़ ली कि आया कोई उचे पर पर पे हैं वह फिर बहुत बढ़े वो लोग बाहर भीतर घूमते है वो लोग तो सब चीज देखते हैं वीजन हमारे पास वीजन आ कि यहां कम कैसे हो जाता है आप देखिए कि आप कोई भी एवर्नेस के लिए आप काईज करम चला, ये वर्नेस में क्या है कि किस लेवल पे एवर्नेस करना है, हमको आज तक ही पता नहीं चला, पढ़े लिखो लोग के बीच में करना है, कि अनपड़ के बीच में करना है, कि बच्चा के बीच में करना ह किस लेवल का चाहिए है वर्नेस लोगों में हम सिर्फ कोच के बताते हैं और बाहर के देशों में बहुत सुटा छोटा चीज उलोग संग्रक्चित करता है बहुत अच्छा चटान देखेगा उसको एक अच्छा सा नाम दे देगा उसको संग रक्षित कर देगा पार्ग में तो हम केवल जानवरों के पर ही भटके हुए हैं कि भाई पार्ग है तो जानवर पर चिंता करो जानवर के बारे में सोचो और जानवर बचे नहीं है अब तो हमारा जानवर कहीं नहीं है हम आज तक 20 साल से जंगल में काम कि आज तक हमको कोई जानवर नहीं दिखा हम लोग कहने के लिए गीनती के लिए भले बोलने कि यहां पर हैरन है, बाग है, सेर है लेकिन कुछ नहीं, दिखता नहीं है कुछ तो वीजन का वाव है विस्वेंदू जी अभी वावक भी बच्चों को तो बताते नहीं है नेचर के बारे में, दूर होते जा रहे हैं बच्चे आप लोगों ने बहुत सारा अवियान भी चलाया क्लीन दाहिल और बहुत सारे अवियान चले वो अभी, आप लोग स्कूलों में भी बहुत बार एवियने स्केंप भी लगाएं तो इसका कुछ परभाव पढ़ता दिखता है अब हमारा एक माननत है कि जैसे कि हर जगा योगा क्लास, डांस क्लास, ड्राइंग क्लास होता है तो एक नेचर क्लास भी इस बच्चा लोग में होना चाहिए तो हम लोग करनेरी में एक नेचर क्लास करके स्टार्ट किये थे विस्वेंदु जी आपको जान के आजचर्ज होगा कि उसमें आजकल के बच्चे 7, 8 और 9 के बच्चे पलास का पेर और सकुआ का पेर और सागवन का पेर तक नहीं पहचान पाते हैं उनको क्या सीख्चा दे रहे हैं हम क्या जंगल से और पढ़ियावरंस उनको प्यार होगा और प्रेम होगा जब उनके बारे में हम जानी नहीं रहे हैं मतलब हमको देखके आजचर्ज हुआ यहां के अच्छे स्कूल के बच्चे में यहाल है उनको पलास के पेड़ के बारे में बताया गया हम दिखाए उनको बताए बहुत पूछे कि भाई यह कौन सा पेड़ है तो बहुत अंकल हम लोग नहीं जानते हैं और आपको आच्छे होगा कि हमारे क्लास में उस समय के ततका डीसी साहब थे रवी संकर सुकला जी तो भी आए थे और डी आई जी साहब थे पंकच कंपो जो भी आए थे तो यह लोग आकर बोले कि में तुझे जी आप इस नेचर क्लास स्कूल के लिए क्यो चला रही तो हम लोग के लिए भी जरूरी है तो बहुत सारे चीज तो हम लोग भी इसमें से नहीं जान पा रहे हैं कि है क्या तो वह एक होता है कि सही में उन्होंने स्विकार किया कि हमारा सच में नेचर के परतिया भी इसके परतिया इवर्नेस कम है चुकि हम भी कुद नहीं बता पा रहे हैं आपको कि सच में किस चीज़ का पेंड है जबकि हमारे campus में होगा ही जरूर आसपास होगा तो nature class बोले कि तो सब के लिए जरूरी है बड़ा लोग के लिए भी है तो हम लोग उसको चला है थोड़ा से awareness तो आया है कि ओ लोग थोड़ा सा कोई भी बात को समझते हैं लेकिन हमारा beach का जो generation था जो गरबर हो गया पूरा old age वाले लोग तो समझते थे लेकिन आपका मतलब समझी 80 से लेके आपका 2000 या 90 तक का 10 साल का generation आया ओ जो generation में थोड़ा सा gap हुआ nature के परती या कोई भी चीज के परती जो भी gap आया है उसी generation के अंदर आया gap आप ऐसा वाज करके देखिए गार चीज में 80 से 90 के दसक का जो generation था वो बिल्कुल gap वाला दसक था फिर नया दसक जैसे अभी आ रहा है अभी के बच्चे में वर्नेस है कोई भी चीज के बारे में कम से कम उलोग को बुलाने से या कहीं बुलाईएगा या कोई सब साब सपाई के लिए तो लोग जूटते हैं आ जाते हैं वो लोग में है एक चीज बिल्कल अपके 20 साल हो रहे हैं पूरे कम करते हुए नौध करते हूए किताब लिखने की आयोजना है क्या उस उमें कुछ कर रहा है में हमने उसके बाद हम ने चोटे चोटे चीजों को इंसेक्ट को कलेक्ट किया चारो तरफ से फोटोग्राप्स के मात्यम से और एक लिश्टिंग किया जैसे हमारा स्पाइडर ऑफ जारकंड एक करके मुख भी छपा था जिसको पिछले बार मुख मंत्री रगवर दास जी ने बिस वपर यावरन दीवस के दिन लॉंच किया था केल गाओं में और पांच जून को तो उससी ताइप से हम सोचने हमारे पास रेडी है जैसे स्पाइडर ऑफ जारकंड उसको हम पांच पॉलूम में किये हैं उसके बाद बीटल ऑफ जारकंड करके है फिर बटरफ्लाइ और मौत है फ्लाइ और बी है केटर पिलर ऑफ जारकंड है करके हम पांच पॉलूम का एक बुक फॉर्म तयार लिए नहीं तो हमने सोचा कि जंगल को रोचकता कैसे दिया जा तो हमने सोचा कि छोटे-छोटे इंसेक्ट के बारे में हम बताएंगे लोगों को कि आप जंगल में आईये तो इस चीज़ को देखिए बीटल को देखिए सुन्दर-सुनर बीटल मिलते हैं ज्वेल बीटल है बिलकुल गोल्डेन कलर का गोल्डेन ट्रट्वाइज बीटल है तो इस से निया जनरेशन में एक इंटेस्ट हाएगा और जब आप किई को जानिये गए गा तभी उससे आप पयार कर पाएगा जब तक जानिये गा नहीं तक प्यार ही ही नहीं हो पाएगा उससे और आजकल सबसे विडमना यह है कि हमारे यहां पर्यावरन का मतलब सीट पेंड लगाने से लोग जोड़ के देखते हैं जबकि ऐसा बात नहीं है हमारा मानना है कि पर्यावरन तो सब चीज को मिला के बनता है अगर आप एक बल्ब पोल पे जल रहा है दिन बार उस बल्ब को आप स्विच आफ कर देते हैं तो भी आप पर्यावरन के लिए एक काम किये लेकिन हम लोग का क्या है बिस्वेंदो जी कि हम लोग पेंड लगा के सोच लेते हैं कि पर्यावरन के लिए बहुत बड़ा काम कर दिये और जो आदमी पेंड अगर हम आज लगा है और 10 किलो पॉलिथीन अगर हम कच्रा फेक दिये कहीं भी जाके तो क्या परियावरन पर काम किये कुछ नहीं किये हम आप तो जितना पेंड लगा के फाइदा नहीं किये उससे ज़्यादा नुकसान आप पहला रहे है आज कर देखिए होता क्या है विस्वंदू जी हमारे मन में बैठ जाता है कि जैसे किसी से भी आप पूछिएगा तो लोगों में एक बतारना है कि यहां माइनिंग हो रहा है यहां पर कॉल एरिया खुल गया कॉल फिल्ड खुल गया जिसके चलते हैं हमारा सब चीज बरबाद हो रहा है जबकि ऐसा नहीं है आप कॉल फिल्ड आपका खुला है लेकिन ठीक है कॉल फिल्ड वहां खुला है आप अगर कनेरी में पिकनिक मनाने जाते हैं वहां 10 किलो कचरा छोड़ के आते हैं को फिल्ड को क्या मतलब है आप अपने विहेवियर को सुधारिये ना अब को फिल्ड को दोस्त देते हैं कि हमारा परदूसन कर रहा है परदूसन पहला रहा है पहले कोईला खदान नहीं था बढ़करणाओं का एरिया पर पुराना पड़ गया आप अपने कचरा घर के आसपास फेकते हैं उसको आप सुधारिये कोल फिल्ड उसमें आके क्या करेंगा आपको तो हमारे अंदर एक चीज देखते हैं कि संतोस की भावना होती है यह हम गंदगी कर रहे हैं तो क्या हुआ हो तो भी तो कर रहा है वहाँ पर तो यह तो हमारे अंदर संतोस्ती की भावना होई कि भाई कोल फिल्ड गंदा कर रहा है इसलिए हम यहां गंदा कर रहे हैं आप आपका सरक गुजर गया, कनेरी से फोर्लेन गुजर गया, इसलिए अब कुछ नहीं हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता है, आप आप यूरोपियन कंट्री में जाएए, हर जगह जाएए, सरक के किनारे इतना डेंस फोरेस्ट रहता है, इतना घना घना फोरेस्ट मिलेगा आपको, और उससे क्या सरक भी गुजरेगा फोरेस्ट भी रहेगा हम मानसिक्ता को चेंज करें थोड़ा सा सरक के साथ साथ हम उसको ले के चलें फोरेस्ट को कनेरी में अगर हम पटल प्लेट फे के गंदगी फेला है साथ करें उसको कनरी के बगल से रास्ता गुज रहा है तो विकास भी तो होना जरूरी है अपने कनरी की चर्चा की तो कनरी को मैं हमीशा हजारी बग का हिमाले कहता हूँ क्योंकि वह जो जगह है हजारी बाग में कोई मैच नहीं है उसका कोई वैसा दूसरा जगह नहीं है अंग्रेज पी जब आये थे उनको वह जगह इतनी पसंद आई थी जैसा आपने कहा कि बहुत तरगी तितलियों की स्पीसिज मौत की स्पीसिज लाके वहाँ लोगों ने छ कने рек के बारे में क Glasvandhu घेती एक ही बात बताएंगे जो फेक्ट है जो हम के बारे में पुरा इंडिया में पूरा भारत में अ में करदी बायो डाइवर सिटी का और इसका पर्फेक्ट एक जांपूल है और हम णहीं समझते हैं कि अभी तक अपने जीवन में हमारे फादर भी फोरेस्ट में ही थे हम बच्पन से जंगलों में बहुत जंगल में हमारा जनम भी जंगल में ही हुआ और कनेरी जितना compact disc कर सकते हैं कनेरी को एक compact disc से उसके तुलना कर सकते हैं जितना तरह के variety कनेरी में हम देखे चाहे जो भी हो spider का हो या कुछ हो मतलब कि वो समझे अपने आप में एक पूरा है कनेरी कनेरी की तुलना कहीं और के biodiversity या कहीं और किसी पार्स नहीं की जा सकती और हमारा एक गर्व का बात है कि सहर के इतना नजदीक होते हुए इतना reach biodiversity हमको मिला हुआ है कनेरी ही नहीं है जारी बार जील को भी आप देखिए जील में बड़ी जील जो है जिसका diversity बहुत रीच है उसे में जील की जब बड़ी जील की साफ सफाई हो रही थी यहां पे कुछ लोग सहर के तो हमने उसका उसको इसी लिए बिरोद किया था हम बोले आप छोटे जील में जो भी करना है करो बाकी जील में करो एक जील को कम से कम छोड़ दिया जा और सही में waterbird है या जो भी है उसका biodiversity एक्वेटिक biodiversity बहुत रीच है बड़ी जील का अब करने की बात करें तो लोगों का कहना है कि फोर लिंज वहां से निकल गई तो अब संभावना खतम हो गया करने करने का नहीं ऐसा बात नहीं है हमारा बोले तो कि यह संतुष्टी करना हुआ आप कर कुछ नहीं करना चाहरे हैं तो आप से अगर पूछा जा कि आप क्यों नहीं करने तो भाईया वहां से सरक निकल गया ऐसा कुछ नहीं है सरक निकल गया उसके बाद भी तो आपके पास बहुत धेर सारा एरिया बचा हुआ है उसको आप देखें ना उसको करें आप विकास के साथ उसका तालमेल बैठा के चलें विकास का बिरोधी नहीं हम लोग सुरू से आज तक कभी बिरोध नहीं कि हम लोग बोलता है हमको कि आपका नहरी पर रोड निकलवा दिये आपको कुछ करना चाहिए था हम बोले नहीं रोड निकला तो ठीक है रोड के साथ साथ हम उसको डेवलब करें तो हम इस चीज को थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा हमको उस मेहनत के डर से भागने के लिए हम लोग इस तरह का बात करते है या कुछ नहीं हो सकता है क्यों नहीं हो सकता है कुछ ट्रांस हाईवे जितना भी वर्ल्ड का फेमस जो हाईवे है जैसे कि यहां पर फ्लावरिंग प्लाउर्स प्लांट जैसे हम लोग इरोग तरफ या कहीं देखते है से मलीप Bedes今天的 Clay या यह फिर जैसे चेरी का चैरी सो तो बोष चैरी का वर हम फेस्टीवेल नहीं मनाता है जब चैरी का फलावर वाइट कलर से पूरा जंगल हो जाता है, तो हम बोले कि कनेरी के आसपास जो भी चीज सरक किनारे, जो भी रोड गुजरा उसके आसपास कुछ फ्लार्विंग प्लांट लगाया जा जो एक सीजन में एक साथ खिले खिल के पूरा जब खुबसूरत खिलेगा उस समय की खुबसूरती उसकी बढ़ेगी और देखेगा लोग और इस टाइप का एक नया परियोग भी होगा मतलब एक तरह से कि भाई ऐसा बनाया जा सकता है एरिया को तो इस टाइप से लेकिन वहाँ पर कोई नहीं सूचा, ऐसा वीजन ही नहीं है वीजन रहेगा तब तो कुछ करेगा आदमी आपसे समझना चाहेंगे एक बार मैंने भी आपसे आपसे एंठील के बारे में पूछा था कैसे खुजा था उसको कैसे यह तै हुआ कि वो सबसे टॉलेस्ट है इंडिया का उसमें देखिए आप कहीं से आप गुजरिएगा तो खुद आपको लग जाएगा कि यह चीज उनीक टाइप से है आपको खुद आप महसूस खुद भी कहीं पर किये होईएगा तो हम जंगल में बहुत चीज ढूडने के लिए जैसे हम इंसेक्ट ढूडने के लिए जाते हैं तो बहुत तरह-तरह का चीज दिखता है हमको तो उसको हम कैच करके फोटोग्राप के माध्यम से लाते हैं तो हमको लगा कि एंठील तोड़ा यूनिक टाइप का साइड भी उसका बड़ा लगा और बच्पन से जंगल में ही हम रहे तो जंगल में देखते देखते आंदाज हो गया था कि सच में बड़ा है फिर उसको फोटोग्राप के माध्यम से हम भेजे और उसको बहुत सारे जगब केवल वहां ही नहीं भेजे हम और भी जगब भेजे जैसे जिसे जिलोजिकल सरवे अफ इंडिया को भेजे तो हमारे साथ प्रॉब्लम क्या है कि जैसे कोई भी चीज हम ढूंडते हैं तो आप यहां पर आपको जानके आश्चाज होगा कि हमको उसका आइडिनिटिफिकेशन या उसको उसका नाम खोजने में प्रॉब्लम होता है अब इंडियल के बारे में हम दिये तो कहीं से कोई रिप्लाई नहीं आया मतलब कि यहां पर हम फोरेस्ट रिसर्च इस देहराद उनको भी हम एविन की उनका वारे में डिटेल भेजे थे तो कहीं भी देर से बलकि आया उन लोग पूरा एंट का परजाती से लेकि सब चीज बता दिया और वी दिन पाँच गंटा चार गंटा में पूरा मेल कर जवाब आने लगा इंडिया से आज छे साल दस साल होगे आज तक एक भी आदमी उसका रिप्लाई हमको नहीं दिया कि क्या है नहीं है जबकि जबान से आया जर्मनी से आया कि Mr. Sarma such type of paint ऐसा बनाता है वहाँ paint काई पर जाती होगा ऐसे होगा तो सोचिए कि मतलब हम कितना मतलब हमारा क्या सोच है कि सोच कितना हम सोचते हैं कि हम आगे बढ़ें और क्या कहरें ठीक है आप कुछ नहीं आप कम से कम आप उसको कम से कम यह तो बोल सकते थे कि आपका मेल मिला हमको आपको जानके एक बात और आश्याज होगा बिल्कुल प्रैक्टिकली बात हम बता रहा है कि Royal Insect of London करके एक सोसाइटी है जो इंसेक का सबसे बड़ा सोसाइटी है वो लाई किये तो उलोग बोला कि आपको हम लोग मरसिप देंगे आप पिछले पांच साल का हमको अपना वर्क का सीडी और वर्क कई बना के बेजिए जो भी फोटोग्राप्स है जो भी आप वर्क करते हैं ठीक और यहां पर जानते हैं यहां पर एक छोटा चीज के लिए भी कि अब बेज़ते हैं आप साइंस गेजुएट हैं कि ही आज कई रिजवेट कहां से आप थे कितना पढ़े इसे कोई मतलब नहीं है आपmand hm कि बताओ यह आप ने इस पर कितना काम किया तो थोड़ा सा तो हम लोग को दूख लगता है लेकिन अब हम नहीं लगता है इसलिए कि अब उसे स्टेज को पार कर चुके हैं हम अजके डिट में हमारा काम काई जरूर काहूंगा मैं कि हजारी बाग के योग करेकी काम को समझते हैं आपने बहुत सारी चीजों से हमें परिचित कराया है आपिने ये परदस्णी भी लगाया थे अपने फोटोग्राफी की जील पे इसको लेकर काफी चाचाए भी हुई थे समझना चाहेंगे आपके इतना काम किया, इतने सारे फोटोग्राफ्स लिए हैं कैनरी से लेके अलग-अलग स्पोर्ट पे, तो क्या कभी को ऐसी योजना है कि एक किताब के तौर पे उनको लेकिया बच्चों के लिए ताकि वो भी नेचर को समझ सके, वो जान सके कि उनका य तरी बागे यह काफी सम्रीद है, उसमें बिस्वेंदो जी कनेरी पर हम एक एक जिविशन लगाए थे, उसका नाम ट्रिब्यूट टू कनेरी करके हम दिये थे, ट्रिब्यूट टू कनेरी करके और मतलब जारकंड का वन अब जो लार्जेस्ट एक जिविशन था किसी एक उसके बाद भी हम बताना चाह रहे थे कि आज भी कनेरी कितना खुबसूरत है, जो हम मान लेते हैं कि कनेरी के किनारे से रोड निकल गया तो कनेरी बरबाद हो गया, ऐसा नहीं है, तो उस एक जिविशन को हम दगाए थे, उसमें हमारे पीछे यही था, कि कोई भी एक पीडि के का अच्छा रिस्पोंस भी मिला था, भी सुछन्दो जी आपने अच्छा कभरेज भी दिया था अपने टेलिग्राफ निजपेपर में उसका, और उसका अच्छा रिस्पोंस मिला था, और एक एक जिविशन हम लोग आंदरे हाउस में लगाना चाह रहे थे, और एक चीटी पर भी आपको विश्वास होगा, एक छोटे-छोटे, एक चीटी पर हम एक आदमी को बता दिखा सकते हैं, फ़रन में उरोपियन, जो पचीस साल से एक चीटी पर वर्क कर रहा है, और चीटी का लिफ्टिंग का पावर जो भी है, इंसेक्ट का बारे में एक ची से मिलता है, जैसे जैसी भी मसीन बनाओ या जो भी बनाओ, सारा इंसेक्ट से ही प्रेरना लेकर बनाए गया है, तो इंसेक्ट का इतना बड़ा जानवर का योगदान नहीं है, कैमो फ्लेक का आप देखिए, कैमो फ्लेक है, डेल्टा विंग जो मौत में जो डेल्टा विं बच्चे तो बहुत ज़्यादा चीज़ सीख पाएंगे उससे चली उमीद करते हैं कि आने वाले समय में भी आप ऐसे ही नहीं नहीं खुछ करते रहेंगे और हम इनुबरू कराते रहेंगे तो ये थे परियावरन वित मित्विंचे सर्मा जी अगली बार फिर किसी नएक सेक्षियर के साथ आपसे मिलता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद